Hello friends, this is Divya. Welcome back to my channel wellness and food. आज हम बनाएंगे besenwalibhindi. ट्रस्ट मी गाइस, ये जो भिंडी है ये नॉर्मल भिंडी से एकदम टेस्ट में डिफरेंट होती है। इसमें हमने बेसन को अलग से भूना भी नहीं है और अगर आप एक बार ये भिंडी बना लेंगे तो आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप देखिए इसमें बेसन की कोटिंग आपको सभी भिंडी में दिख रही होगी और आपको अलग से बेसन इसमें फ्राई भी नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इस besenwalibhindi को कैसे बनाया जाता है। besenwalibhindi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको एक स्ट्रेनर में निकाल दिया है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब किचन पेपर टॉवल से या फिर जो किचन की नॉर्मल टॉवल होती है उससे हम इन भिंडियों को अच्छे से वाइप कर लेंगे। इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। सभी भिंडियों को अच्छे से वॉश कर लिया है और अब हम इनको काटेंगे। तो आप इनको दो तरीके से काट सकते हैं, या तो आप इनको गोल काट सकते हैं या आप इनको लंबा काट सकते हैं। भिंडी का आगे और पीछे का पार्ट हटा देंगे और इसको हम नॉर्मली जैसे गोल भिंडी काटते हैं उस तरीके से काट लेंगे। तो मैं यहाँ पर इनको गोल काट रही हूँ, आप चाहें तो इनको लंबा भी काट सकते हैं। भिंडी को लंबे पीस में करके आप दो पीस करने के बाद उनके चार पीस कर दीजिएगा, तो आप इस तरीके से भी भिंडी काट सकते हैं, टेस्ट में कोई फर्क नहीं आएगा। भिंडी कट के रेडी हो गई हैं। अब इसको बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल ले लिया है, ऑयल को गरम कर लिया है और फ्लेम को मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच ही मैं इसमें डालूंगी हल्दी, साथ ही डाल देती हूँ मैं इसमें थोड़ी सी हींग, आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा सूखा धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर। मसालों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो इसी टाइम पे फाइन चॉप करके हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे बेसन। तो मैंने ली थी 250 ग्राम भिंडी। 250 ग्राम भिंडी के लिए मैं डालूंगी इसमें तीन चम्मच बेसन, जो खाने वाली चम्मच होती है। तो ये एक चम्मच, ये दूसरी चम्मच और अब मैं इसमें डाल देती हूँ तीसरी चम्मच बेसन। तो टोटल मैंने इसमें तीन चम्मच बेसन डाला है। फ्लेम को मीडियम कर रखा है। मीडियम फ्लेम पर हम इस बेसन को लगातार चलाते हुए जब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है या इसमें एक अच्छी खुशबू नहीं आने लग जाती है। मतलब इसका कच्चापन पूरी तरह से चला जाना चाहिए। आपको इसको लगातार भूनना है करीबन दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। तो जब आप इस बेसन को दो मिनट तक भूनेंगे मीडियम फ्लेम पर तो बेसन तो हमारा भुन ही जाएगा, साथ में हमारे मसाले भी इसमें अच्छे से भुन जाएंगे। लेकिन मसालों में आपको खटाई नहीं डालनी है, बाकी सारे मसाले आपको डालने हैं, क्योंकि खटाई अगर आपने इस टाइम पे डाल दी तो आपकी भिंडी को पकने में बहुत टाइम लग सकता है।
बेसन भुन के रेडी हो गया है और अब इसमें हम डाल देंगे अपनी कटी हुई भिंडी। भिंडी को मसाले और बेसन के साथ अच्छे से कोट कर देंगे। भिंडी अच्छे से चारों तरफ से कोट हो जानी चाहिए बेसन और मसाले में। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर थ्री फोर टी स्पून इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा।
नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं सब्जी में। कवर करके सब्जी को मीडियम फ्लेम पर कुक होने देते हैं। सब्जी को कुक हुए दो मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पर, इसको एक बारी चला देते हैं। तो इसी तरीके से आप सब्जी को हर एक से दो मिनट में चला दीजिएगा ताकि वो नीचे से लगे ना। कवर कर देते हैं और फिर से सब्जी को मीडियम फ्लेम पर कुक होने देते हैं।
सब्जी को एक बार और चेक कर लेते हैं। तो सब्जी को मैं एक बार चला भी देती हूँ और इस सब्जी को बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसको उतना ही टाइम लगता है जितना हम जब नॉर्मल भिंडी बनाते हैं, तो लगभग इसको इतना ही टाइम लगता है। यहाँ पर मैं एक भिंडी को स्पैचुला की हेल्प से काट के चेक भी कर लूँगी कि ये पकी है या नहीं पकी है। तो ये भिंडी यहाँ पे कट रही है, लेकिन फिर भी ये मुझे लग रहा है दस परसेंट रह गई है। तो मैं कवर करके मीडियम फ्लेम पर इसको और थोड़ी देर कुक होने देती हूँ। फ्रेंड्स, सब्जी बनके हमारी रेडी हो गई है। आपको बेसन की कोटिंग दिख रही होगी भिंडी पर। तो लेकिन अभी मैं इसको गैस को बंद करके इसको कवर करके, क्योंकि जो हमारी कढ़ाई की गर्माहट है उसमें इसको और एक मिनट के लिए पकने दूंगी, फिर हम इसमें धनिया डाल के इसको सर्व करेंगे। मैंने गैस बंद करके इस सब्जी को कवर करके और एक मिनट पका लिया है ताकि वो कढ़ाई की गर्माहट में भी थोड़ी सी सब्जी हमारी और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसमें डाल देती हूँ फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और हरे धनियों के भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और फिर हम अपनी सब्जी को सर्व कर लेंगे। तो देखा फ्रेंड्स आपने, अगर आप भिंडी की कुछ स्पेशल सब्जी खाना चाहते हैं वो भी कम टाइम में, तो आप इस सब्जी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सब्जी बनके रेडी हो गई है, तो चलिए अब इसको मैं सर्व कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, सब्जी को सर्व कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.